नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ANURADHA नाम की लड़कियों के बारे में, जिसकी रिक्वेस्ट अंकित सुथार जी ने की है। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए, और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आती है तो लाइक करना मत भूलिएगा। साथ ही आप सभी मुझे Instagram और Facebook पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, और आप सभी अपने सवाल मुझसे Instagram पर पूछ सकते हैं। यदि आप भी किसी नाम की वीडियो बनवाना चाहते हैं तो आप मुझे नाम वीडियो के कमेंट बॉक्स में मेंशन कर दीजिए, आपको उस नाम से संबंधित सारी जानकारी दी जाएगी। ANURADHA नाम की लड़कियों को जानने के लिए इस वीडियो में अंत तक बने रहें। इस वीडियो में आपको ANURADHA नाम का मतलब, राशिफल, शुभ अंक और ANURADHA नाम की लड़कियों का व्यक्तित्व और व्यवहार कैसा होता है, ये सारी जानकारी दी जाएगी। किसी भी व्यक्ति या महिला का नाम जीवन के लिए बहुत महत्व रखता है। आपके नाम का पहला अक्षर आपके स्वभाव का स्वामी होता है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार व्यक्ति के पहले अक्षर को जानकर आप उसके व्यक्तित्व का पता लगा सकते हैं। हालाँकि किसी को जानने और समझने के लिए एक मुलाकात ज़रूरी होती है, लेकिन अगर आपको उसका नाम पता है तो आप उसके स्वभाव को जान सकते हैं। 80% लोगों में ज्योतिष शास्त्र काम करता है। अगर किसी पर यह ज्योतिष शास्त्र काम नहीं कर रहा तो समझ लीजिए उसको घर में अन्य लोग किसी और नाम से बुलाते हैं। आइए ANURADHA नाम के बारे में जानें। ANURADHA नाम का मतलब। ANURADHA नाम का मतलब एक चमकीला तारा होता है। अपने बच्चे को ANURADHA नाम देने से पहले यदि आप उसका अर्थ जान लेंगे तो इससे आपके शिशु का जीवन संवर सकता है। अपनी संतान को ANURADHA नाम देकर आप उसके जीवन को एक नई दिशा दे सकते हैं। आपको बता दें कि अपने शिशु को ANURADHA नाम देकर आप उसके जीवन में सकारात्मक संभावनाओं को बढ़ा सकते हैं। ANURADHA नाम का अर्थ जानने के बाद आप भी अपने बच्चे को ANURADHA नाम आराम से दे सकते हैं। ऐसे में अगर आप अपने बच्चे का नाम ANURADHA रखने की सोच रहे हैं तो आपको बेशक जानना चाहिए कि ANURADHA नाम का अंग्रेजी में मतलब क्या होता है। आपके द्वारा चुने जा रहे ANURADHA नाम का इंग्लिश में मतलब है ए ब्राइट स्टार। ANURADHA नाम की राशि। ANURADHA नाम की राशि मेष होती है। बच्चे के जन्म के समय चाँद जिस राशि व नक्षत्र भाग में होता है उसी राशि व नक्षत्र से संबंधित अक्षर से बच्चे का नाम रखा जाता है। इस तरह अगर आपके बच्चे के जन्म के समय चाँद मेष राशि के भाग में होता है तो इस राशि के अक्षर के अनुसार आपके बच्चे का नाम ANURADHA रखा जा सकता है। मंगल ग्रह मेष राशि का स्वामी माना जाता है। मेष राशि का आराध्य देव भगवान श्री गणेश जी को माना जाता है। मेष राशि की ANURADHA नाम की लड़कियों का अपने मन पर नियंत्रण नहीं होता, जिस कारण ये खुद को खाने से रोक नहीं पाती हैं और पेट की बीमारियों से ग्रस्त हो जाती हैं।
ANURADHA नाम की लड़कियों में अग्नि तत्व का प्रभाव अधिक होने के कारण ये दिन भर ऊर्जावान रहती हैं और अधिक समय तक काम कर सकती हैं। ANURADHA नाम का शुभ अंक। जिनका नाम ANURADHA होता है उनका ग्रह स्वामी मंगल और लकी नंबर नौ होता है। नौ अंक वाली लड़कियां मानसिक रूप से काफ़ी मजबूत होती हैं और इनमें हर मुश्किल से लड़ने का एक अनोखा जज्बा होता है। ANURADHA नाम की महिलाओं को हर नए काम की शुरुआत में काफ़ी मेहनत करनी पड़ती है, लेकिन अंत में ये सफलता प्राप्त कर ही लेती हैं। ANURADHA नाम वाली लड़कियां निडर होती हैं और कभी-कभी ये इनके लिए मुसीबत का कारण भी बन जाता है। इनमें नेतृत्व करने का गुण होता है और ANURADHA नाम की महिलाएं बेहतरीन नेता बनने का गुण रखती हैं। इस अंक से जुड़ी लड़कियां दोस्ती और दुश्मनी दोनों ही पूरी शिद्दत के साथ निभाती हैं। ANURADHA नाम का व्यक्तित्व और व्यवहार। ANURADHA नाम की महिलाएं साहसी, आत्मविश्वासी, महत्वाकांक्षी व जिज्ञासु होती हैं। ANURADHA नाम की महिलाएं खतरों से खेलने का शौक रखती हैं। ANURADHA नाम की लड़कियां नए काम के लिए हमेशा तत्पर रहती हैं। चुनौतियां ANURADHA नाम की लड़कियों को पसंद नहीं होती है। ये हमेशा ऊर्जा से भरी रहती हैं। इस राशि से जुड़ी ANURADHA नाम की लड़कियां जल्दी जिद पकड़ लेती हैं और इनमें काफ़ी अभिमान भी होता है। करियर और पैसों के मामले में ANURADHA नाम की महिलाएं किसी तरह का समझौता नहीं करती। ANURADHA नाम की महिलाएं प्यार और रिश्तों को काफ़ी महत्व देती हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा रोमांटिक नहीं होती हैं। ANURADHA नाम की महिलाएं सुंदरता को काफ़ी पसंद करती हैं और ख़ुद भी बहुत सुंदर होती हैं। इनकी एक खासियत होती है, ये अपनी बात सबसे नहीं कहती हैं। ANURADHA नाम की लड़कियों के जीवन में हर चीज़ देर से हासिल होती है, लेकिन जब भी सफलता मिलती है तो वो सफलता की चरम सीमा होती है। ANURADHA नाम की लड़कियों का जीवन संघर्ष से भरा होता है, लेकिन ये मंजिल को पा ही लेती हैं। ये धोखेबाज बिल्कुल नहीं होती हैं और ना ही ये धोखेबाजी को पसंद करती हैं। ANURADHA नाम की महिलाएं मौके की नज़ाकत को समझने वाली और हालात के हिसाब से फैसले लेने के कारण हर दिल अजीज़ होती हैं, लेकिन इनमें एक दोष होता है कि ये क्रोधी स्वभाव की होती हैं। ANURADHA नाम की लड़कियों का शुभ रंग लाल, सफ़ेद और पीला रंग, शुभ दिन मंगलवार का दिन, शुभ पत्थर मूंगा अथवा गार्नेट रत्न लाभदायक और शुभ साबित होता है। तो दोस्तों, आपको मेरी बताई हुई जानकारी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साथ ही वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आपको मेरे चैनल पर आने वाली नई वीडियोस की जानकारी मिलती रहे। साथ ही आप सभी मुझे Instagram और Facebook पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है और आप सभी अपने सवाल मुझसे Instagram पर पूछ सकते हैं। यदि आप भी किसी नाम की वीडियो बनवाना चाहते हैं तो आप मुझे नाम वीडियो के कमेंट बॉक्स में मेंशन कर सकते हैं। आपको उस नाम से संबंधित सारी जानकारी दी जाएगी। धन्यवाद।